असलाम अलेकुम और वोलकम बैक टू माई चैनल कैसे हैं आप सब लोग आए हूप आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगी जनाब मैं भी बिल्कुल चीक हूँ और आज आपके साथ जो वीडियो शेयर करने वाली हूँ बहुत इंट्रस्टिंग वीडियो होने वाली है बिकास आज मैं उन प्रॉडक्ट्स की रिवियूज शेयर करूँगी ओनिस्ट रिवियूज जी हाँ जैसा कि आप लोग मुझे फॉलो करते हैं मेरे चैनल पे जो वीडियो आती हैं उनको देखते हैं मैं अकसर बलके मुस्टली हर महीने जब क्लिक्स के शॉपिंग करती हूँ मैं आप लोग के साथ उसका क्लिक्स की शॉपिंग हॉल जुरूर शेयर करती हूँ तो इस सफ़र जब मैं क्लिक्स पे गई थी मंतली शॉपिंग के लिए वहां मैंने लॉरेल की कुछ प्रॉड़क्स जो थी वो देखी थी वो प्रोमोशन पे भी थी ने प्रॉड़क्ट से जो मार्केट में लांच हुए थे यहां पर सो मैं वो लिकर आई थी और मैंने सोचा था मैं उनको ट्राइ करूंगी जब मैंने आप सब के सथ वो वीडियो शेयर की थी अपनी शॉपिंग हॉल की तो काफी ज़दा लोगों ने मुझे परसनल में डीम भी किये और मेरे वीडियो की नीचे कॉमेंट सेक्शन में भी मु मैं ज़रूर हमी हैं जरूर रिप्लाइ करती हूं। आप जैसे कि आदग भी हो गई हैं तो मुझे अकसर लोग जब मैं शेयर करती हूं को अपसे भारे में बारे में सूचते हैं क आप कौन सा हेयर कलर यूजक्ड़ करती हैं आज मैंने सोचा कि मैं लाडियल की उस वावदीन का बहुत ही फेवरेट वीडियो होने वाला है आपको पता ही है कि उनका इंटरस्ट होता है कोस्मेटिकल प्रोडक्ट में उनके रिव्यूस जानने के बारे में सबसे पहले रिव्यू मैं करूंगी आज हमालिया के डीटॉक्सिफाइंग स्क्रब का जे चार्कूल और मैंने यह पी एप्लाइ किया है पी स्केन पर यह मैं इस बार नहीं लेकर आए थी मैं लास्ट टाइम लेकर आए थी क्लिक से और मैं स्टेल इसको यूस कर रही हूं सो फॉर समर सीजन इत हैस बेस्ट रिजर्व अच्छा है और इसके अंदर स्क्रबिंग के लिए जो है इसका जो एक तो फोमिंग नहीं है फोमिंग मैटेरियल नहीं इसके अंदर जो और इसके इलावा इसके इंदर जो बिल्कुल सॉफ्ट से माइक्रो बीड्स है वो आपकी स्केन को क्लिया करते है ठीक है और सेकिंड प्रोड़क्ट है जनाव हमारी रेवलॉन मैं जो लेकर है ती हेर कलर इस तफ़ जो हेर कलर शेयर लाई हूं मैं यह और अबन शेयर 31 है एंड बिलीव मिं जाइस के इतना जबरदस शेयर आया आप्टर एप्लाइंग माई है बहुत अच्छा शेयर डाया मेरे बालों पे अच्छा अच्छा और भी शेयर करती चलों कि इस तरह के जो कलर होते है ना रेड, ओबन, महागने और जो ब्राउनिश टोन के बाल होते हैं उन पे इसका बहुत अच्छा एफेक्ट आता है और मेरे बालों का मत्तब मेरा बालों का जो टेक्स्चर है यह कलर शेयर है वो बहुत लाइट टोन में तो उस पे मैं जो भी कलर पाकुछ स्क्रब की बात की जाए तो इसको तो मैं दे दूँगी 9 आउट ओफ 10 बिकाज यह बहुत अफेक्टिव है एक लिहाज से सामर टाइम के लिए यहां पर अब चुके समर है स्किन बहुत जादा आपकी जो ऑईली हो रही होती है और जो स्किन के अंदर इतना जाद जाता है यह इसको बहुत अच्छे से क्लें कर लेता है एंड हेर कलर तो ओविएसली बहुत सारी ब्रैंड मार्केट में अविलेबल है जो ब्रैंड आपकी बालों को सूट करती है यह आपको लगता है कि इसमें लेस केमिकल्स हैं और आपकी पॉकेट फ्रेंडली भी है मैंने डे के टाइम पर अप्लाई करना शुरू की है अपनी स्केन पर और नाइच के लिए है तो आफ्टर वाशिंग माइ फेस वाश मैं इसको अच्छे से पैट पैट ड्राइ करती हूं स्केन को और अप्लाई कर लेती हूं अच्छा इस क्रीम की और खासियत के भी बताती कि अफ्टर कोवेट मी और माइ हस्बंड भी फिल था हमारी जो स्केन है वह बहुत जादा ड्राइ हो रही थी और स्केन पहुत इपर बहुत दिफरेंट के ना पैचिस से अपियर हो रहे थे एक और बात यहां पी श्यरकती चलों कि मेरे हस्बंड भी जो है लोशन और प्र पैचिस से पील हो रहे थे मैंने पहले सोचा कि हम किसी स्किन स्पेशलिस्ट को मिलते हैं और फिर वहां पर उनसे बात करके हम कोई अच्छी सी डर्मेटोलिजिकल जो है ना टेस्टेड क्रीम यूज कर लेते हैं लेकिन फिर उनसे भी पहले आई थाउट के लेट मी गो इसके इलावा ये इनकी नियू लांच थी सो आई ट्राइड दिस वान और मुझे इसके रिजल्ट अब तक की जो रिजल्ट से काफी बेटर लग रहे हैं इवन माई हजबन इस सैटिसफाइड इच्छा एक और चीज के टेक्स्चर की जब बात की जाए बहुत स्मूथ टे इसके पहले रिवाइटा लिफ्ट जो है लॉरेल की वह मैं यूज कर रही ती अपने लिए आई वस यूजिंग सिंस वान एनाफ इयर जी हम बलकुल लॉरेल की जो रिवाइटा लिफ्ट जो रेड कलर में मैं आपको शो कर रही हूं यह मैं तक्रीम एनाफ यह ते अपने कि इसके अंदर स्मेल फ्रेग्रेंस जो है इसकी बहुत जादा शाप नहीं थी जिससे मुझे इरिटेशन बिल्कुल भी नहीं हो रही थी अगर आप लोग एज़ पॉफिक्ट की तरफ नहीं भी जाते तो आप लॉरेल का रिवाइटर लिफ्ट जो है इसको भी रप्लाई कर सकते हैं फॉर डे डे परपस डे क्रीम के तौर पे लेकिन अगर आप डे और नाइट दोनों के लिए यूज़ करना चाहते हैं अपनी स्किन को अच्छे से हाइड्रेट रखने के लिए उसकी केर करने के लिए तो एज़ परफेक्ट इस ऑल्सो बेस्ट यहां यह बात भी आप सब के साँ शेयर करती चलों कि अच्छा और उपसुरत देखने के लिए जरूरी नहीं है कि बहुत ही महंगी कास्मेटिक्स प्रा जो है वो बाइग की जाएं या आप बहुत ही महंगी किसम की क्रीमें यूज़ करें बिलकुल आप अपनी डाइट को जो है ना वो प्रॉपर रखेंगे पानी बहुत जादा इस्तमाल करना चाहिए क्योंकि स्किन को हाइडरेट रखने के लिए हमें पानी जादा से जादा पीना चाहिए अब बाकी दुनिया में तो इस वक्त विंटर टाइम है औफ कोर्स वहां पे सर्दी विलसे पानी पीन होते हैं लेमनेड होता है पानी है इस्पेशली पानी तो बहुत ही अच्छा है स्किन के लिए तो यह सब ठीजें जो है ना स्किन को हाइडरेट रखने के लिए जादा ज़रूरी है और आपकी एक परफेक्ट डाइट अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज गिविट अब एक थाम्स अप एंड दू सब्सक्राइब मैं चैनल विद बैल आइकन इंशाला अब कमिंग किसी वीडियो में मिलेंगे तब तक के लिए इजाज़त दीजिए अल्ला हाफेज झाल